मित्रों नमस्कार। इतिहास बन चुका है और ऐसा बन चुका है कि अब हम लोग गर्व से कह सकते हैं कि इतिहास की पन्नों की सीमाएँ केवल पृथ्वी तक ही सीमित नहीं है, because India is now on the moon. ऐतिहासिक और गौरवान्वित करने वाला पल ये केवल 140 करोड़ भारतीयों के लिए ही नहीं है, संपूर्ण विश्व के लिए है। इसलिए है क्योंकि विश्व को डोमिनेट करने की राह पे जितने भी देश आज तक आगे बढ़े वो उस चीज में सफल नहीं हो पाए जिसमें आज भारत विश्व को मोटिवेट करने के लक्ष्य के साथ सफल हो चुका है। चंद्रमा का वो ऐतिहासिक दक्षिणी ध्रुव जिसे छू पाना या यूँ कहें देख पाना भी लोगों के लिए संभव नहीं था, आज इसरो के वैज्ञानिकों को समस्त देश कोटि-कोटि धन्यवाद दे रहा है, जिनके कर कमलों से और जिनकी मेहनत से आज पूरा का पूरा दक्षिणी ध्रुव और पूरा का पूरा चाँद भारत के मुट्ठी में आ चुका है। एक दौर था जब इस देश के बारे में कहा जाता था कि बैलगाड़ी पे कोई रॉकेट चलाता है क्या, साइकिल से रॉकेट कौन लॉन्च करता है। आज देखिए, समय का काल चक्र देखिए, काल चक्र ऐसा घूमा है कि उसी साइकिल से हमने चाँद तक की यात्रा को पूरी कर ली है। चाँद की यात्रा साइकिल से पूरी करना अपने आप में परम सौभाग्य है, इसलिए क्योंकि ये केवल भारत को प्राप्त हुआ है। ये वही भारत है जिसने विश्व को कभी शून्य दिया था। दुनिया ने भारत का मजाक सदियों तक केवल यही कह के माना उड़ाया कि तुमने आखिर दुनिया को दिया ही क्या है, शून्य दिया है। तो आज भारत गर्व के साथ कह सकता है कि शून्य भी हमने दिया और आज शिखर पर भी हम ही पहुँचे हैं। अर्थात इतिहास के पन्नों को छोड़िए, इतिहास की किताबों में शून्य से लेकर शिखर तक केवल भारत जिंदाबाद है, भारत जिंदाबाद है और भारत जिंदाबाद है। मेरे लिए निजी तौर पर यह बहुत बड़ी उपलब्धि है। इसलिए उपलब्धि है क्योंकि सबसे पहला परिचय मेरा है भारतीय होना, और भारतीय होने के नाते तो यह गर्व करने वाली बात है ही। उसके साथ-साथ चंद्रयान टू निजी तौर पर मेरे दिल से बहुत बहुत ज़्यादा कनेक्टेड था। एक युवा मन, जब मैं बच्चा था तो चंद्रयान मिशन से बहुत ज़्यादा मेंटली अटैच था, और चंद्रयान टू ही वो कारण था जिसके कारण मैंने इंजीनियरिंग की पढ़ाई को अपने करियर के रूप में स्वीकारा था और इंजीनियरिंग की पढ़ाई करना शुरू किया था। और आज मुझे गर्व होता है कि तब तो शायद कुछ मार्जिन से चंद्रयान टू पूरी तरह सफल नहीं हो पाया था, लेकिन आज शायद इंजीनियरिंग को अपने करियर के रूप में एक ऑप्शन के तौर पर स्वीकार करना मेरा सफल हो गया है, क्योंकि Chandrayaan_3 भारत का झंडा आज चाँद पे भी लहरा रहा है।
परंतु ये वो शुरुआत है जो इस आज़ादी के कर्तव्य और अमृत काल में होने वाली है। और ये शुरुआत बहुत लंबे सफ़र की है, क्योंकि अंतरिक्ष बहुत बड़ा है और अंतरिक्ष बड़ा है तो उसे अपने मुट्ठी में करने की हमारी जो सोच है और हमारा दृढ़ संकल्प है वो उससे भी ज़्यादा बड़ा है। आज पूरे देश के लिए गर्व का पल है और मुझे ऐसा लगता है कि हम सबको 23 अगस्त के इस ऐतिहासिक दिन को महा ऐतिहासिक बनाना चाहिए और इतिहास के पन्नों को छोड़िए, एक अलग इतिहास की किताब 23 अगस्त के नाम से लिखी जानी चाहिए, जिसका शीर्षक होना चाहिए India is now on the moon as said by S Somanath sir. शब्द शायद कई गढ़े जा सकते हैं और शब्दों का मायाजाल बुनना शायद मुझे बहुत अच्छे से आता भी है, परंतु आज मेरे पास शब्द कम पड़ रहे हैं। शब्द कम इसलिए पड़ रहे हैं क्योंकि इतनी खुशी का अनुभव जीवन में आज से पहले कभी नहीं हुआ है। वो दुख भरी दास्तान भी हमने देखी है जब सपनों में और मध्य रात्रि से जग करके इंतजार करता हुआ एक नौ बालक अपने सपनों को टूटता हुआ देखा था, और आज उस पल को भी मैं देख रहा हूं जब एक युवा अवस्था का बालक अपने सपनों को, बचपन के सपने को साकार होता हुआ भी देख रहा है। शायद शब्द इसकी परिभाषा को नहीं गढ़ सकते, इतने शब्द शायद हमारे पास है नहीं, और अगर है भी तो आज शायद आ नहीं रहे। इसरो के वैज्ञानिकों की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम होगी, और आने वाले भविष्य को और इस देश के युवा साथियों को ये समझना होगा कि ये शुरुआत है और इस लकीर को और लंबा करना अब हम सबकी जिम्मेदारी है और आने वाले भविष्य की जिम्मेदारी है। अभी जैसा कि प्रधानमंत्री मोदी जी बता रहे थे कि आने वाले वक्त में आदित्य एल वन मिशन के अंतर्गत भारत सूर्य पे भी कब्जा करेगा। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे सभ्यता और संस्कृति में तो सूर्य को अपने बाहों में ले लेने की उत्सुकता बजरंग बली के काल से नजर आती है। शुक्र ग्रह तो शुक्रयान के अंतर्गत शुक्र भी हमारे आगोश में होगा। मंगलयान पहले से हम भेज चुके हैं, यानी अंतरिक्ष की कोई ऐसी सीमाएं नहीं है जो भारत को रोक सके। पहले कहते थे sky is the limit, but अब नया डेफिनेशन कहता है sky is not the limit.
पाने को अभी कई मुकाम बाकी हैं, ज़िंदगी के असली इम्तिहान बाकी है। अभी तो नापा है थोड़ा सा चाँद हमने, अभी तो पाने को पूरे अंतरिक्ष का गुमान बाकी है। जय हिंद, जय भारत भारत माता की जय, वंदे मातरम, सर्वे भवन्तु सुखिना। फिर एक बार इसरो को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत बधाई और आप सबों को भी सवा सौ करोड़ देशवासियों को कोटि कोटि बधाई। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।